कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से हम लोग जो है कि एक अच्छी खबर लेकर आ गए हैं बिहार से। जी हाँ दोस्तों, बिहार एसएससी, बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा, जिसमें जो है विज्ञापन निकाला गया था। एक विज्ञापन था उर्दू अनुवादक का और दूसरा जो है हाल फिलहाल में जो कि बहुत ही चर्चा का विषय था, यह था सचिवालय सहायक का, ठीक है, B C B S S C C G L three का, जिसका जो है कि निर्धारित डेट, एग्ज़ाम डेट निर्धारित करने के लिए बड़ी मांग उठ रही थी छात्र नेता दिलीप कुमार जी द्वारा। और इसी दौरान जो है कि देखिए बहुत अच्छा खबर आ गया है, पूरा एग्ज़ाम डेट को शेड्यूल कर दिया है, पीटी एग्ज़ाम, मेंस एग्ज़ाम सब कुछ। तो बता दें कि यह ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और बिहार के सभी छात्रों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है, क्योंकि जब तक एग्ज़ाम डेट नहीं आ जाता है तब तक जो है वह एनर्जी स्ट्रेंथ जो है सभी छात्र नहीं लगा पाते हैं एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। तो अब तो डेट आ गया है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगा कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए या वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं जो भी एग्जामिनेशन शेड्यूल है बिहार सचिवालय सहायक का। देखिए जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा आयोजित परीक्षा फल। देखिए हम लोग सीधे आते हैं बिहार S S C C G L three की बात करते हैं। विज्ञापन है जीरो वन ऑब्लिक बाईस, तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा प्रक्रियाधीन है, जिसके विभिन्न चरणों के कार्यक्रम की समय सीमा निम्न रूपेण कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपका विज्ञापन संख्या जीरो वन ओब्लिक दो हज़ार बाईस है। तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा की तिथि, ठीक है, उसका परीक्षा फल कब तक प्रकाशित किया जाएगा उसकी तिथि, मुख्य परीक्षा का जो है आवेदन पत्र कब लिया जाएगा, उसकी जो है परीक्षा की संभावित तिथि कब तक होगी, मुख्य परीक्षा के परीक्षा फल कब आएंगे और उसके बाद ज्वाइनिंग लेटर या काउंसलिंग से संबंधित प्रक्रिया कब होगा, सब कुछ क्लियर कर दिया गया है। देखा जाए तो अब तक छात्रों के हित में सारा कदम उठाए जा रहे हैं नए सरकार द्वारा, जो कि एक अच्छी पहल है। उम्मीद है कि बिहार के सभी छात्रों का आने वाले समय में किस्मत समय बदल जाएगा। तो देखिए प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन जो है 26 एवं 27 नवंबर को 2022 को किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सभी छात्र ध्यान से देखें, 26 एवं 27 नवंबर 2022 को प्रारंभिक परीक्षा यानी पीटी का एग्जाम लिया जाएगा। वही इसका परीक्षा फल का प्रकाशन 20 से 30 जनवरी के बीच किया जाएगा। तो मोटा मोटी कह सकते हैं दो महीना का समय लगेगा परीक्षा फल प्रकाशित करने में, विभाग दो महीना ले रही है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा है, ठीक है। मुख्य परीक्षा का आवेदन पत्र जो है, मेंस का आवेदन पत्र फरवरी 2023 में लिया जाएगा।
वही मुख्य परीक्षा का जो संभावित तिथि होगा वह मार्च 2023 के अंतर्गत होगा। मुख्य परीक्षा का परीक्षा फल जो है अप्रैल 2023 तक होगा और इससे संबंधित जो भी आगे की कार्रवाई होती है जैसे काउंसलिंग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है, ज्वाइनिंग लेटर, ज्वाइनिंग करना, इस सारी प्रक्रिया जो है जून 2023 तक आपकी कंप्लीट करवा लिया जाएगा। तो बहुत बड़ी खुशखबरी है कि विद इन एक साल के अंदर BSSC CGL3 का पूरा प्रक्रिया कंप्लीट करवा लिया जाएगा। तो बहुत बहुत अच्छी खबर है, अब तक अच्छी खबर ही मिल रही है छात्रों के लिए। जैसे कि आप लोगों ने बीपीएससी में देखा कि दो दो बार बीपीएससी जो है दो दो बार झुक गई है, जो कि कभी झुकने का काम नहीं करती थी। तो उम्मीद है कि सब अच्छा होने वाला है बिहार के सभी छात्रों के लिए। चलिए इस वीडियो को यहीं छोड़े जाते हैं आप वीडियो के साथ। आप सभी को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने ग्रुपों में, ठीक है। चलिए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।